हेलो एब्रिवान फिर से आप सभी का श्वागत है आपके यूट्यूब चैनल में मैं अभी तयार हो गया हूँ प्रेंज के स्कूल को जाने के लिए क्योंकि पेरेंट्स मीटिंग है बच्चों का अनुवल एक्जाम होगा इसलिए सब पेरेंट्स लोग बुलाए गए है तो मुझे पेरेंट्स मीटिंग अटेंड करके जल्दी घर लोटना है क्योंकि मुझे बहुत फिक्र होता है प्रेंज के लिए मैं जहां कहीं भी जाता हूँ तो प्रेंज के बारे में बहुत मुझे शोचना पढ़ता है चिंता होती है क्योंकि प्रेंज अपना दादादी का बात सुनता नहीं और इधर उधर चलाता है प्रेंज यहां खिल रहा था अकेला वहां एक आटो खड़ा है तो आटो में बैठ के खिल रहा था प्रेंज खोस है वो केक और आइसक्रीम देखकर क्योंकि उसे बहुत पसंद है आइसक्रीम और अभी समय हो रहा है चार पंदर बहार अभी थोड़ा धूप है तो मुझे कुछ कपड़ा साफ करना है जो कल का और आज का गंदा कपड़ा है और यह वाला हुआ प्रेंज का कपड़ा यह बच्चा थोड़ा ज़्यादा इधर उदर खिलता है तो उसका कपड़ा थोड़ा ज़्यादा मेला हो जाता है बार बार बदलना पड़ता है और यह हुआ मेरा कबड़ा और यह 260 है मेरा और इसमें मा की एक नाइटी है और यह दूसरा नाइटी है यह मा की है जो अभी मैं साप करके जल्दी आना पड़ेगा क्योंकि जो अभी खाना हुए है दोह पहर के वह बरतन भी मुझे धोना है आने के बाद कर दोह और कपड़े हमारे जितने लाए थे मैं साफ कर दिया उसे और कपड़ा साफ करने के बाद पसिना बहुत छुड़ता है अगर ट्यूवेल में साफ करता तो और भी ज्यादा परिशान होना पड़ता क्योंकि वहां पानी निकालना पड़ता है तो इसलिए मैं यहीं तलाप पे जा गया कि कपड़ा धोकर सुखाने के बाद साम हो गया और इस तरफ और भी काम पड़ा है जो मुझे बरतन धोना है तो इसलिए मैं दो वकेट पानी लाया और सारे बरतन धो दिया झालने पानी पानी लाया और साम हमान घसलिए मैं आट सुष कर दोग मैं जा तो इसलिए मैं बरतना प्या रदानी निकालना प्यार्पते है तो इसलिए मैं जाता है अँड़ता है झालना है कर दो कर दो कर दो दो और अभी शमय हो रहा है रात के साड़े दस प्रिंस भी सो गया है और आज मैं जो पेरेंट्स मिटिंग गया था प्रिंस के लिए एक्जाम पेपर्स मीला है स्कुल के तरफ से इसमें छेटो सब्जेट का ऑनलाइन एक्जाम होगा और आज मैं अपने के लिए कुछ कपड़ा खरिदा हूं नाया वाला क्योंकि बहुत दिन हो गया है मेरी वाइप की डेथ के बाद मैं पपड़ा नहीं खरिदा था यह वाला जो मैं पहना हूं और और एक टी शार्ट है और मेरा दो हाप पेंट निकर्स जो है वह भी पहले से ही खरिदा था अभी वह सब फटने टुटने लगए हैं पिरेंस बार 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 बोलता है पापा आप यह पुराना वाला और फटा टुटा वाला कितना दिन पहनोगे और मैं आप लोगों को देखा देता हूं यह वाला एक टीशाठ है यह यह वाला एक टीशाठ है यह यह निकर्स है सटलोवर पैंट जो हो यह एक वा और और एक लिया हूं यह दूसरा वाला निकर हुआ तो दोठो निकर्स लिए और दोठो टीशाठ लिए हैं और यह सब कपड़े तो नए लिए हैं लेकिन दिल में और मन में कुछ नया नहीं है वो सब पुराने बाते अभी भी चल रहा है आज के वीडियो को यहीं एंड करते हैं आप सभी को दिल से धन्यवाद वीडियो देखने के लिए प्लीज मेरा यूट्योब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक जरूर कीजिए और कमेंट में आप सजेशन या एडवाइस दीजिए ताकि मुझे भी अच्छा लगेगा और फिर मिलते हैं अगले न्यू भी ब्लॉग में न्यू वीडियो में तब तक के लिए गुट नाइज गुट बाइज